नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। कांग्रेस नेता राहुल गांधी से प्रवर्तन निदेशालय की पूछताछ का बुधवार को तीसरा दिन है। पिछले दो दिन से नेशनल हेराल्ड मामले में ईडी उनसे पूछताछ कर रही है। सोमवार को राहुल गांधी से तकरीबन साढ़े आठ घंटे तक पूछताछ की गई, तो वहीं मंगलवार को भी राहुल गांधी से तकरीबन दस घंटे की पूछताछ हुई। इस मामले को लेकर देश भर के कांग्रेस नेता केंद्र की मोदी सरकार और बीजेपी पर हमलावर हैं, तो वहीं केंद्र की मोदी सरकार को लेकर राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने एक बार फिर से बड़ा बयान दिया है। मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने मोदी सरकार पर बड़ा हमला करते हुए कहा है कि केंद्र की मोदी सरकार के आठ साल का कार्यकाल इतिहास में काला अध्याय के रूप में दर्ज किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जो कुछ भी आज देश में हो रहा है, मैंने अपने चालीस साल के राजनीतिक जीवन में ऐसा कभी नहीं देखा। उन्होंने कहा कि कांग्रेस शासन का सत्तर साल का इतिहास हमारा स्वर्णिम काल रहा है, लेकिन बीजेपी का आठ साल का कार्यकाल इतिहास में काला अध्याय के रूप में लिखा जाएगा। उन्होंने कहा कि आज देश का संविधान और लोकतंत्र खतरे में है। संविधान और लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। पूरे देश में हिंदू और मुसलमानों के बीच तनाव पैदा कर दिया गया है। गली-गली में तनाव का माहौल है। छोटे-छोटे गांवों में भी लोग एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। ऐसा माहौल पूरे देश में बन चुका है। उन्होंने राहुल गांधी के लंदन में दिए गए बयान का जिक्र करते हुए कहा कि देश के मौजूदा माहौल को देखते हुए ही राहुल जी ने लंदन में कहा था कि पूरे देश में पेट्रोल छिड़क दिया गया है। गहलोत ने कहा कि रामनवमी के मौके पर सात राज्यों में दंगे भड़के और अब जुमे की नमाज के बाद दंगे भड़क रहे हैं। ऐसा माहौल बीजेपी और केंद्र की मोदी सरकार ने देश में कर दिया है। भ्रष्टाचार पर उन्होंने मोदी सरकार को घेरते हुए कहा कि आज देश में भ्रष्टाचार कई गुना बढ़ गया है। बीजेपी और संघ के लोग भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। हालांकि गहलोत ने यह भी कहा है कि संघ के कई लोग ईमानदार भी हैं, लेकिन देश में भ्रष्टाचार की सारी हदें पार हो चुकी हैं और इन बातों से ध्यान हटाने के लिए ही विपक्ष के नेताओं को टारगेट किया जा रहा है। अकेले राहुल गांधी ही देश में एकमात्र ऐसे नेता हैं जो बीजेपी और संघ की विचारधारा से लड़ाई लड़ रहे हैं और उन्हें अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह टारगेट कर रहे हैं। नेशनल हेराल्ड का जिक्र करते हुए गहलोत ने कहा कि उन्नीस सौ सैंतीस में पंडित नेहरू ने नेशनल हेराल्ड अखबार को शुरू किया था। उस दौरान पाँच हजार स्वतंत्रता सेनानियों ने भी इस अखबार को शुरू किया था। तब अंग्रेजों ने इस अखबार पर पाबंदी भी लगाई थी। नेशनल हेराल्ड का अपना खुद का इतिहास है, इसीलिए हम लोग लगातार सोनिया गांधी से मांग कर रहे थे कि इस अखबार को फिर से खड़ा किया जाए और इस अखबार के लिए जो कानून बनाया गया है उसमें किसी को भी एक रुपए का लाभ नहीं मिलने वाला, तो फिर इसमें मनी लॉन्ड्रिंग कहां से आ गई? गहलोत ने कहा कि देश में ऐसा पहली बार हो रहा है जब कांग्रेस के नेताओं और कार्यकर्ताओं को ही उन्हीं के दफ्तर नहीं आने दिया जा रहा। कांग्रेस के कार्यकर्ताओं और नेताओं को गिरफ्तार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी को नोटिस देने का कोई कारण नहीं बनता था, लेकिन उन्हें सिर्फ तंग करने के लिए नोटिस दिया गया है और अब पूरे देश की जनता ये सब देख रही है। बुलडोजर पर सवाल उठाते हुए उन्होंने कहा कि आज देश में बुलडोजर की राजनीति हो रही है, लोगों के घर तोड़े जा रहे हैं। बुलडोजर तो किसी के भी घर पर चल सकता है, लेकिन इस तरह की कार्रवाई लोकतंत्र में सही नहीं है। देश में कानून का राज स्थापित होना चाहिए, तभी देश की जनता और लोग सुरक्षित रहेंगे, क्योंकि ये देश कानून और संविधान से चलता है। गहलोत ने कहा कि हम लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मांग कर रहे हैं कि देश में आज जो नफरत और हिंसा का माहौल बना हुआ है, उसके लिए उन्हें राष्ट्र के नाम संबोधन देना चाहिए और ऐसी घटनाओं को अंजाम देने वाले लोगों की निंदा करते हुए उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए। तेरह राजनीतिक दलों के नेताओं ने प्रधानमंत्री से इस मामले में मांग की थी, लेकिन प्रधानमंत्री इस पूरे मामले पर चुप्पी साधे हुए हैं। इस पर आपकी क्या राय है, जरूर हमसे साझा कीजिए। बाकी की खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।